हेलो फ्रेंड्स, आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज मैं आप सबको बताने जा रही हूँ coliza drops के बारे में। ज़्यादातर डॉक्टर इसे प्रेस्क्राइब करते हैं। ये coliza drops बच्चों के पेट दर्द की वजह से दिया जाता है। ज़्यादातर देखा जाता है छोटे बच्चों में दिन भर वो जो भी खाना खाते हैं, रात में वो हजम नहीं कर पाते। उसकी वजह से उनके रात में नींद की प्रॉब्लम होती है, मतलब वो सो नहीं पाते, उनका पेट दर्द करने लगता है, पेट फूलता है और पेट में गैस की प्रॉब्लम आ जाती है। coliza drops को देने से उनकी गैस की समस्या, वॉमिटिंग की समस्या, ये सब दूर होती है। coliza drops को डॉक्टर के प्रेस्क्राइब से ही लेना चाहिए। दोस्तों, आज हम coliza drops के बारे में बात करेंगे। इसे कैसे यूज किया जाता है, इसके यूजेस से हमें क्या प्रॉफिट मिलता है, इसके बारे में मैं आज आपको वीडियो में बताऊंगी। coliza drops simethicone, dill oil and fennel oil drops से बना हुआ है। इसका प्राइस 96 में आ जाता है। ये कोई भी मेडिसिन स्टोर में अच्छे से मिल जाएगा। दोस्तों, आप भी coliza drops को अपने बेबी को दे सकते हैं। अगर आपके बेबी के पेट में दर्द है, पेट में ऐंठन है, पेट में गैस की प्रॉब्लम बार-बार होती है, अगर वो ज़्यादा वॉमिटिंग करता है तो आप coliza drops दे सकते हैं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं। coliza drops ज़्यादातर 30 एम एल या फिर 15 एम एल में आता है। coliza drops को देने के बाद मेरा बेबी बहुत अच्छा से सोने लगा। वो भी रात में बार-बार उठकर रोने लगता था, उसको वॉमिटिंग की प्रॉब्लम भी होती थी, लेकिन 2-3 दिन के अंदर coliza drops देने के बाद उसकी वॉमिटिंग की प्रॉब्लम और रात को बार-बार उठने की प्रॉब्लम दूर होने लगी। आप भी coliza drops दे सकते हैं, लेकिन जब भी दें तो आप डॉक्टर की सलाह से दें। मैंने अपने बेबी को दिन में 2 बार 20 बूंदें देती थी। आप भी इसको यूज कर सकते हैं, इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए और लाइक के बटन में क्लिक कर लीजिए। Thank you.